चलो बताओ डाउट और तो नहीं अब बढ़ा जबागा है दाउट पूछो डाउट रितु फोड़ खो बिटा फोड़ आउट खो बेठो आओ अब ठीक है बैठ यहो बैठ जाओ बैठ जाओ कोई धिकत नहीं उसका पेर हो गया अब तो नहीं है ना आजाओ पहर कर लग रागव तो ठोड़ा पीच्छी चले तो आजाओ सौने यह तक दिखे हैं तक दिखेगा है तरिखेगा यहां तक दिखे हैं यह तक दिखेगा है कोई तक्लीब नी होने देंगे आप लोगों पसांद नहीं होना है न पूछो वह डाउट और पूछो कि दाउट पंधा मेसे चला रहे डाउट पूछो डाउट नहीं है चले हर एक ची त्यार तो चलो अब आंगे देखो तो देखो बच्चों लास्थ हमने हैलो एलकेण हैं जात तो यह ए लिएन तो मोंनो सब्सक्राइब करना निच करना तो इन है कि है जो जन एक ही कारवण पर जाए तो उसको बोलते हैं जैमिनल और दो सेम हेलोजन अगर एडियेसेंड नेवरिंग अगल बगल के कारवण प्याइड उसको बोलते बिसीनल फिर हमने पढ़ा था ट्राई हैलो एलकेन जिसमें सबसे इंपोर्टन था ट्राई हैलो मीखेन अब त्राइलो अगर क्लोरीन हो गया तो ट्राइलो ब्रोमीन तो ट्राइलो मिथेन का जो special commercial name है, that is, हैलो form, case of क्लोरीन क्लोरो फार्म, ब्रोमीन ब्रोमो फार्म, आयोडीन आइडो फार्म, यह हमने यहां तक पढ़ा था, अब देखिए बच्चो, next देखिए, टेट्रा टेट्रा आरे तुम्हें दर्वी लग रही है उस वाले में आजा टेट्रा हेलो एलके अना टेट्रा हेलो एलके जैसे कि मिथेन के सभी H निकालके सभी जगाँ पे X लगा दे तो यह कहलाएगा टेट्रा हेलो एलके चार से ज़्यादा अटेच होई नहीं सकते आप जानता हो कारण चार बैलेंस ही सेटेस्पाई होगी इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो CX4 टेट्रा हेलो एलके कार्बन टेट्रा हेलाइड अब इसका सबसे फीमस एक्जामपिल जो है वो है X की जंगा आपको रेर ही PhD तक कर आओ गया तो आपको BR और आई मिलेगा सबसे इंपोर्टेंट इसका CCL4 ही है CCL4 टेट्रा हेलो एलकेन टेट्रा किलोरो और एक कारबन का है एलकेन मीथेन उनकों अराम से लिखते जाओ तो टेट्रा किलोरो नीथेन और बच्चों देखे इसका अब कॉमन नीव कारबन पे कितने किलोराइड लग गए तो इसका नाम है कारबन टेट्रा किलोराइड यह वाला नाम इसका जादा चलता है कारबन टेट्राकिलोराइड वाला तैर बन टेट्रा किलोराइड कारबन टेट्रा किलोराइड अब आपको में इसकी खास बात बताते हैं इस बहुत ही अच्छा नॉन पोलर सॉल्वेंट है देखो फोलर सॉल्वेंट जैसे कि सबसे अच्छा पोलर सॉल्वेंट है वाटर है पॉजिटिव निगीटिव पॉजिटिव अब जितने भी चीजों में आयन होगा ना कोई से तेजी से डिजॉल होते हैं लेकिन अगर बात आ गई आपके नौन पॉलर कंपाउंड की जैसे कि हम बात कर लें सी यू टू की कि वाटर में बहुत दीमें डिजॉल होती है लेकिन इसी को आप कार्वन टेकल राइट में खोल दोगे तो तो यह नौन पॉलर है इस पर कोई कि चार्ज नहीं आता है यहां से और यहां से डाइपोल मुमेंट कैंसल हो जाते हैं तो इसका जीरो आता है तो यह नौन पॉलर सॉल्वेंट है तो कभी भी नौन पॉलर सॉल्वेंट की बात आए ना तो आपको जरूद पढ़नी है में नौन पॉलर सॉल्वेंट की यह नौन सिटी कर्रेक्शन में पढ़ेगी जरूद हमें तो हम आपके बार लिख देते हैं कि दो बहुत ही अच् कारवन टेट्रक्रोलाइड और कारवन डाई सुलफाइड क्लोरोफो लेकिन उसमें हल्की सी पोलिरेटी आती है नाम मात्रती कभी भी और्गनिक सॉल्वेंट की बात आ जाए तो आप बेंजीन टाल्वीन एल्गोहॉल हाना एथर एसीटॉन पेट्रॉल डीजल केरोसीन ओयल है ना जैसे में पेंटेंट करते तो पेंट पानी से सावन से नहीं छूटता तो केरोसीन ओयल से छूटता बहुत अच्छा कि अच्छों अभी हमने हैलो एल्केन को अब बुलकुल हमें आज बात नहीं चाहिए तर्पेंटाइन और केमिकल कंपोजीटन है वो मतलब ऐसा पर्टिकुलर नहीं है तो आप इसको पर्टिकुलर जैसे पर्ट्रॉल का पर्टिकुलर फॉम्ला नहीं बता रहाते हैं पर् का तर्पेंटाइनॉलिक हाइडो कारण से बच्छों देखो अभी हमने हैलोजन की बेस पे हैलो एल्केन पड़ी एक हैलोजन तो मोनो दो हैलोजन तो डाई तीन तो ट्राई और चाह तो टेट्रा यहां तक आपको कोई भी कंप्यूजन तो बताओ बिलकुल हम स्टैप बा 4-3-3-2-1-1-2-3 कैसे भी फुलकुल ऐसे आपको बनना चाहिए रीजन यह नहीं है कि एक्जाम में कहा हम आपसे चाहते हैं कि आपसे कुछ भी पने हैं कोई डाउट नहीं तो आप देखो बच्चों आपको तीन चीजे पढ़नी है अब यहां से बिनाइल एलाइल बेंज डाइल ए आइडेंटिफिकेशन के लिए आजाते हैं को फूले थे बिनाइल क्या है एलाइल क्या है वेंजाइल क्या है हना अगली हैइंग डालिये आप लोग कह बिनाइलमेगा कौन में हेलाइड कौन और विलकुल कंठस पकड़ना है जो हम बताएं बिनालिक हैलाइड तेखिए वच्छों कार्बन कार्बन डबल बॉंड से कार्बन कार्बन डबल बॉंड से अगर डारेक्ट हैलूजन लग जाए कोई भी हैलूजन तो इसे कौन सा हैलाइड बोलेंगे बिनालिक हैलाइड आगी बात सुझवें कार्बन कार्बन डबल बॉंड से कोई भी हैलूजन लग जाए तो इसे हम क्या बोलेंगे बिनालिक हैलाइड अब इसका नाम यह बहुत इंपोर्टेंट आंगे दिरूद पड़ेगी तो बिनाल और यह आंगे क्या लगा है किलो रा आज के बाद आपको बिनालिकोलोराइड का नाम पता होना चाहिए और एक जाम पर आपको वता है आप बहुत प्लास्टिक का नाम जानते होंगे पी बीसी नीले नीले पाइप आते है उसमें लिखा रहे तब पीबी सही पाइप वो इसी से बनती है पॉली बिनाइल पीबी सी पाइप तो यह आपको पता होना चाहिए डाउट कहीं से कहीं तब अभी तो सब ही करेंगे वो तो करनी ही है तो आटोमेट वो तो अभी सिंपल फॉर्म म सिंपल चेक करो यहां कितना सिंपल एक हाइडोजन जितना उतना सिंपल तो होगा ही और एक एक किलम लाके कितने से इसका हाइब आईजीसन क्या हुगा तो आप ऐसे भी बोल सकते हों कि किलोरीन अगर डारेक्टली एस्पी टू हाइब्रेड कार्बन से लग गया तो वह कौन किलाएगा बिनाइल खिलोराइड लेकिन एक्स्ट्रा आपको अपने दिमाग के से इतना रख रहा हैं कि डारेक्ट अगर लग गया डबल बांड वाले कार्बन से तो उसको हम क्या बोलेंगे बिनाइल खिलोराइड नोट करिए इसको लेकिन यही नाम आपको याद रखना है जो बच्चो वन पे खिलोरो है के वां शुआ करो हैं दो कार्बन है तो सरन मानों क्या वोलते हैं ये वं बांर क्लोरो इ-थीरेन आपके सकते हैं इस इसमें वह भी नहीं सकता बिल्कुल सही है तो किलोरोइफीन लिख दो लेकिन आब आज कर बिनाइल किलोराइट बिनाइल ब्रोमाइट बिनाइल आयोडाइड पर बिनाइल एलकोहल का फॉर्मला बताएगा क्या इसे कॉमन सेंस बढ़ाते चलने बच्चों है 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 लोजन आज देरेक्तली अटेच्ट टेच्ड बेथ डबली बॉन देड डबली बॉन्डेड डबली बॉन्डेड द द वे कारवन अटम, हालोजन डारेक्टली अटेच्छड विध डवली बॉन्डेड कारवन अटम, खीक है, चलो बच्छो तो कुछ, फॉर्मिला आपको इसका याद होना चाहिए, बिनाईल का, मतला बिनाईल का, जिद्दो कारवन वाला, चलो देखते हैं बच्छो, कुछ हम आपके सामने लिखते हैं, आप बताईएगा, आप है की नहीं बिनाईल है, बेंजिन रिंग नहीं आनी चाहिए और, इस बिनाईल, बेंजिन रिंग नहीं है बच्छो, इस आइकलो एक जीन है, बेंजिन रिंग होते तो तीन बांड होते, इस बिनाईल क्या बिनाईल है, चेक कर लो, यहाँ कारवन, यहां कारवन डब्ली वन्ट डारेटली उसे लगा है तो इक क्या होगा बेनायल है लाइट बिनायल पर राइट नोट करिए तरह बेनायल बैंजीन रिंग आजाएगी तो इसको बिनाइल नहीं बोलना है फिर वह एरिज्रेलाइट के लाएंगे इसलिए बॉल दिया बैंजीन नहीं आनी चाहिए फिर वह अलग केटीगरी में आ जाएंगे जैसे एक बच्चा बोला अधिये बैंजीन रिंग और यह लग गया तो फ लिए तो एरोमेटिक कंपाउल्ड शिलाएगा इन अ इस बताव अच्चो अ इद्दी सब बिनाईल क्या है बिनाईल है यहां कारवन डवल बॉन्ड यहां कारवन और इस कारवन से क्या लगा है वही तो है अभी अभी लिखा था तद्धिसी द बनाईल कोई बात नि बच्चो पर शीखते जाओ ना वही तो है अभी अभी लिखा था ऐसे वाइख फेलिंग से पकड़ते जाना है अगले हमें तीन-चार महीनों में ऐसे feeling पकड़ पकड़ के ऐसे सीख जाना है वही तो है जो भी भी लिखाता है बिनाईल सौझ में आ गया अच्छे से चलो अगला डालो अलाईलिक है लाईलिक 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 है ल य्राइलिंग हैलाई colonial देखो बच्चोऊ शीड डबल बॉंडonner कार्वन्टम ऑन है भिर उससे कार्वन एटम और फिर उससे है लूजन आप सुनो एलाइलिक हैलाइट की पहचान जिस कार्बन से हैलोजन लगा है वो कार्बन डारेक्ली लिंक्ट होना चाहिए डबल बॉंडेट कार्बन से अगर हैलोजन डारेक्ली डबल बॉंड वाले कार्बन से लिख जाता है तो तो बिनाईल है लेकिन हैलोजन उस कार्बन स से लगे जो डारेटली डबल बॉन्डेट कार्वन से है तो इसको आप क्या बोलोगे एलाइल दिसे जा एलाइल है राइड और इसको आप बोल क्या सकते हो एलाइल किलो राइड हाइड इन बैलेंस कर लो एलाइल किलो राइड याद होना चीह आपको यह वाला नाम एलाइल किलो राइड फूचलो अगर कोई भी थोड़ा सा भी डाउट हो देखो यहां टू हाइड जन यहां वन हाइड ज़िए यहां टू हाइड जन इसका आयूपेसी नेम भी लिख देंगे अभी बच्चो अब हाइड आइजेशन चेक करें बताओ इसके पास कितनी सिंग्मा बाउंड एक दो और दो हाइड जग से चार तो इसका हाइड आइजेशन SP3 और एक कर्वन किस से लगा है इस कर्वन से इसका हाइड आइजेशन एक दो तीड SP2 तो और आप डीब जाना चाहते हो तो हैलोजन आपको याद तो विसी सेंस पर रखना है जिस सेंस पर हम बता रहे हैं लेकिन और आगर आप पोलना चाहते हो तो हैलोजन SP3 कार्वन आटम देन इस कॉल एलाइल नोट करिये हैलोजन हैलोजन डायरेक्टली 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 हेलोजन दारेटली लिंग्ट बीत síngalडोंडरेटली लिंक्त बीत्षीं हेलोजन डारेक्ली लिंक्त नूद्रेटली लिंक्त बेते शिंगल बॉंडडरेट 220 लिंक्त बीत्व intim which is which is which is next to which is next to doubly bonded doubly bonded कारवन एटम doubly bonded कारवन एटम बच्चों कोई भी भूलकुल हमाई लेंग्विज याद करने की कोई आपको हमाई लेंग्विज याद नहीं करना है आपको सिभी याद करना है यापकी हैल्प के लिए लिख पाई हमने सिभी ए ठीक है चलो देखते हैं तो जामप्विल लिखते हैं अच्छी जय fifty name लिख दे देखो हमने इतना याईव पेशी नेम पढ़ेया लास्टिए इसका एक बात में अजरी तो कौन बताता है कर लो चलो लिख लो जिसको पताओ इसका याईव제가 सिन जिस्ते पूछे हुआ ही बताएगा एलाइल किलोराइड एलाइल है बताओ प्राइंजल स्काई पेशी नेम किसना टाइम हाँ तुम बताओ प्राइंजल कर सही है क्योंकि डवल और प्रायोर्टी लेता है ओवर ओल है लोजड यही हमें लगदा ता गलती करोगे तो नम्रिंग कहां से की है इस साइड से जो की गलत हो गई है नम्मिनिंग यहां से होगी डवल और प्रायोर्टी लेगा ओवर है है तो वान टू थिरी तो धिरी किलोरों किस पर थिरी पर से लिख़ दिया हम ने प्रायोर्टी एन्न अंब्च्छों डवल वन ओवर है है रोजंग तो थिरी किलोरों थिरी क्लोरो और एन कहां पर लगी यह वन पर वन थिरी क्लोरो प्रोवन एन या प्रोपीन भी लिख सकते हो और डारेट डबल बॉण्ड को जो आप नंबर देते हो उसमें चोटा वाला नंबर डबल बॉण्ड का कहलाता है तो वन टू में से वन नमबर कहला है रहा थिरी क्लोरो प्रॉफ पन ए एलाइल क्लोराइड ठीक है बच्चों देखते हैं आपको यह समझ में आया की नहीं एक्जामपिल करते हैं पैचानो एदिस है एलाइल क्या यह एलाइल है पैचानो भई क्या एलाइल है ऐस सर्थ विल्कुल एलाइल है एक कारवन और आयोडीन कहां से लगा है तर दिसीजा एलाइल आप पहचानों बच्चों इस एलाइल है याईल है बिल्कुल यहां कारवन यहां कारवन और यहां कारवन यह एलाइल है तूब रहके पहचानना है याईल वरोमाई और प्रोपर नाम करना है तो देखो यहां से जाएगी लिशित 1, 2, 3 तो थीव रोमो, साइकलो, हैगजा, वनी, लेकिन अभी इसकी कोई जरूत नहीं, सिर्फ आप पहचानो, इस अलाइल और नॉट बच्चों क्या ये अलाइल है? पहचानो क्या ये अलाइल है? इस अलाइल है? येस? अलाइल है? एक कारबन, एक कारबन, और डवल गारबन है, तो ये अलाइल? लोड़ कर दिया बच्चो मेगा अगर लाइल की 먹는 benze रिंग में ईसको बोलते हैं जाए ला प्रेहीं पर हेंट लगाके लिक्लों की नि धितले न प्रॉप प्रेंजीन्द्रिंड होने यह चेले गई आधा दूरा प्रॉपर बेंजीन रिंग एलाइली कंडीशन इन बेंजीन रिंग वो भी एलाइल है लेकिन आप उसे एलाइल अगर लिख की आउग जा में तो नंबर कटी आई ने उसको बेंजाइल बोलना पड़ेगा आपको एलाइली कंडीशन इन बेंजीन रिंग इस कॉल्ड बेंजाइलिक इस कॉल्ड बेंजाइलिक अगली एदिन डालो बच्छो बेंजाइल है लाइड बेंजाइल है लाइड बेंजाइल मतला अलाइल इन बेंजीन रिंग अलाइल इन बेंजीन रिंग इसको यही वाला ना यहीं लिख दे रहे हैं अगर अलाइल की कंडीशन बेंजीन रिंग में आ गए तो उसको बोलते हैं कि बेंजाइल है लाइड है चलो बच्छो कि देखें बेंजीन रिंग ना कि चक्र लगा तो टाल्टर निट क्रमें बॉन्ट ना लगा दो पहचानो क्या यह बेंजाइल है यह यह शेकल लाइल आ रहा क्या कार्वन कार्वन डवल बॉन्ट से जो कार्वन लगा उससे क्या जुड़ा है है लोगन लेकिन बेंजीन बेंजाइल क्या कहलेगा यह घ्रिक को अच्छे से आथ कर लो अच्छे हो यह चैल ग्रूप है तो बेंजाइल कि लोगन आयोडाइड साइनाइड एल्कोहौल जो भी लग जाए और ओचल चलाइड तो वेंजाइल एल्कौहल तो इसमें तो सब में आता है तो इसमें वाले कंपाउंड इसलिए कम बना जाते हैं क्योंकि बहुत ही ज्यादा रेक्टिव सबसे रेक्टिव नॉन मेंटल है लोगे एक्स्प्लोजिव है तो इसका नाम हो गया बैंजाइल किलोराइड या